Hello everyone and welcome to English Learning Camp. आज हम पढ़ने लगे हैं what, which और that के बारे में कि इन तीनों में difference क्या है और हम इन तीनों को कब कब इस्तेमाल करते हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने एंड तक देखनी है, आपकी सारी कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगी। हम जब भी what और which का इस्तेमाल करते हैं क्वेश्चन पूछने के लिए तो हमें समझ नहीं आती कि यहाँ पे what आएगा या which आएगा। अब किन सूरतों में हम which का इस्तेमाल कर सकते हैं। Which is used for a selection from limited number of persons or things. अगर एक लिमिटेड नंबर है, हमने इंसानों की बात करनी है, चीज़ों की बात करनी है और लिमिटेड है, एक महदूद हद तक है, तब हमने which का इस्तेमाल करना है। What is used to present a selection from an unlimited number of persons or things. लेकिन अगर लिमिटेड चीज़ों की बात नहीं हो रही है, अनलिमिटेड चीज़ों की बात हो रही है या इंसानों की बात की जा रही है, तब हमने what का इस्तेमाल करना है। अब इसको हम कुछ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। We have got red and blue pens, which will you have. अब हमारे पास लिमिटेड सी चीज़ें हैं, रेड और ब्लू पेन्स, दो ही तरह के पेन हैं, तो हमने लिमिटेड चीज़ों में से पूछना है कि आप कौन सा वाला लेंगे। Which will you have, यहाँ पे हम which का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, क्योंकि लिमिटेड चीज़ों की बात की जा रही है। Which size do you want, small, medium और लार्ज। अब साइज़ में हमारे पास लिमिटेड साइज़ है, बहुत सारी वैरायटी नहीं है, सिंपल तीन में से हमने चूज़ करना है। तो इस वजह से क्योंकि लिमिटेड की बात की जा रही है तो हम which का इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद है what language do you speak, sorry do they speak in the Punjab. वो पंजाब में कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं। अब कई तरह की ज़ुबानें हैं, हमें नहीं पता वो कौन सी ज़ुबान बोली जा रही है। दुनिया में तो कितनी तरह की लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, तो अनलिमिटेड वैरायटी है हमारे पास। इस वजह से हम यहाँ पे what का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बाद है what is your phone number, आपका फ़ोन नंबर क्या है। हम ये नहीं कह सकते which is your phone number, क्योंकि अनलिमिटेड नंबर्स हैं, हम, हमें तो नहीं पता हम किस नंबर की बात कर रहे हैं। बहुत सारे नंबर्स हैं, अनलिमिटेड हैं, अनकाउंटेबल हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे कह रहे हैं what is your number, आपका नंबर क्या है। तो जब लिमिटेड चीज़ों की बात करनी है तब हमने which इस्तेमाल करना है, अगर अनलिमिटेड की बात करनी है तब हमने what इस्तेमाल करना है। इसके बाद है कई दफ़ा इनडायरेक्ट क्वेश्चंस में भी हम पूछ लेते हैं what. She asked me what my full address was. अब ये इनडायरेक्ट वे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो हम यहाँ पे what का इस्तेमाल कर रहे हैं।
ये याद रखें, अगर इनडायरेक्ट वे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है तब आपने व्हाट का इस्तेमाल करना है। What and which don't have different forms for different cases. इनकी डिफरेंट केसेस में डिफरेंट फॉर्म्स नहीं होती हैं, इनको एज इट इज़ जहाँ व्हाट लगाना है अनलिमिटेड के लिए वहाँ व्हाट लगाया जाएगा। अगर लिमिटेड वैरायटी है, लिमिटेड सिलेक्शन करनी है तो अब हम which का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद है that. That is used in speaking of persons, animals and lifeless things. अगर हमने इंसानों की बात करनी है, जानवरों की बात करनी है या बेजान लाइफलेस चीज़ों की बात करनी है, हम तब That का इस्तेमाल करते हैं। It is sometimes used in the place of who and which. अब हमने ये पढ़ा हुआ है कि हमने जब भी इंसान की बात करनी है तब हमने who की बात करनी है, हम वहाँ पर That का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन ये इनफॉर्मल यूज़ होता है। अगर फॉर्मल राइटिंग में आपने बात करनी है तब वहाँ पे हम who ही लगाएंगे। अब जैसे the man that stood there was a thief. अब यहाँ पे हमने ये तो नहीं लिखा हुआ the man who stood there was a thief. अगर who लिखते हैं वो भी ठीक है, वो गलत नहीं है। That का यूज़ इनफॉर्मल वे में यहाँ पे किया जा रहा है। The dog that barks seldom bites. अब डॉग की बात की जा रही है, एनिमल की बात की जा रही है। अगर हम एनिमल का करते हैं बात तब हम ज़्यादातर which का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आप That का इस्तेमाल भी उसकी जगह पे कर सकते हैं। Will you bring me the book that is lying on the table? क्या आप मुझे वो बुक देंगे जो टेबल पर पड़ी हुई है? अब हम लाइफलेस नॉन लिविंग थिंग की बात कर रहे हैं, तब हमने That का इस्तेमाल किया। This is the car that my friend gifted to me. ये वो कार है जो मेरे दोस्त ने मुझे तोहफे में दी। अब यहाँ पे कार की नॉन लिविंग थिंग की बात की जा रही है तो हमने That का इस्तेमाल किया। इसके बाद That का इस्तेमाल एक और सूरत में भी किया जाता है। That is used after an adjective in the superlative degree. हम एडजेक्टिव के बाद सुपरलेटिव डिग्री में भी, सुपरलेटिव डिग्री का मतलब होता है अगर एक चीज़ का कंपैरिजन ज़्यादा के साथ किया जा रहा है। Rizwan is the most generous man that I have ever met. यानी रिजवान सबसे ज़्यादा जेनरस मैन है। जेनरस का मतलब होता है खुले दिल का होना, खुले दिल का आदमी है। मैं जितने भी लोगों से मिल चुकी हूँ या आदमियों से मिल चुकी हूँ। तो अब हमने मच मोर मोस्ट, अब यहाँ सुपरलेटिव डिग्री इस्तेमाल हुई है और इसके बाद हमने That लगाया। Your today speech was the most interesting that I have ever listen to. आपकी जो आज की तकरीर थी वो आज तक मैंने जितनी भी सुनी है उनमें सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। मच मोर मोस्ट, अब नीचे भी हमने सुपरलेटिव डिग्री इस्तेमाल की हुई है और इसके बाद हमने That का इस्तेमाल किया हुआ।
इसके बाद है that is used after indefinite pronoun. अगर इनडेफिनेट प्रोनाउंस आ रहे हैं, इनडेफिनेट का मतलब होता है ये सारे word like, all, any, more, nothing, the same, only, the few, the little, अगर ये सारे वर्ड्स आ रहे हैं किसी भी सेंटेंस में तब भी हम डैट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे all that glitters is not gold, all का वर्ड आया इंडेफिनेट pronoun, हमने यहाँ पे डैट का इस्तेमाल किया। You may take any book that you like, आपको जो भी बुक पसंद आती है आप वो ले सकते हैं। अब यहाँ एनी आ रहा है, हमने ऊपर पढ़ लिया एनी भी इंडेफिनेट pronoun में आता है, तो इसके बाद हमने डैट का इस्तेमाल किया। There is nothing that I can do for you now, फ़िलहाल तो ऐसा कुछ नहीं है जो मैं आपके लिए कर सकता हूँ। तो यहाँ नथिंग इंडेफिनेट pronoun की बात हुई, इसके बाद भी हमने डैट का इस्तेमाल किया। अब ये जितने भी वर्ड हैं like, all, any, more, nothing, same, only, the few, the little etcetera, ये सारे वर्ड्स याद कर लें। ये सारे वर्ड्स इंडेफिनेट pronoun है, इनके बाद हमने डैट का इस्तेमाल करना है। और इंट्रोगेटिव प्रोनाउंस होते हैं वो होते हैं who, which, what. अगर ये सारे इंट्रोगेटिव pronoun आ रहे हैं तब भी हमने डैट का इस्तेमाल करना है। Who is there that never tells a lie, यहाँ पे ऐसा कौन है जो कभी भी झूठ नहीं बोलता। हु के बाद हमने डैट का इस्तेमाल किया। Which is the subject that interest you the most, ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है जिसमें आपकी सबसे ज़्यादा दिलचस्पी है। अब यहाँ which का वर्ड आ रहा है और सब्जेक्ट एक लिमिटेड से सब्जेक्ट्स हैं ना, हम उसकी बात कर रहे हैं, तो इसके यहाँ पे हमने इसलिए which का वर्ड इस्तेमाल किया। अब which आया यहाँ पे इंट्रोगेटिव pronoun के तौर पे, तो हमने डैट का इस्तेमाल किया। बाद है अगर एक सेंटेंस दिया हुआ है, उसमें एक तरफ एक इंसान की बात की जा रही है और दूसरी तरफ किसी एनिमल या किसी थिंग की बात की जा रही है, हमें कई दफ़ा कन्फ्यूजन हो जाती है कि अब यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, इंसान के मुताबिक लगाएंगे या अगर एनिमल आ रहा है या कोई थिंग आ रही है उसके मुताबिक लगेगा। तो अगर सेंटेंस के एक हिस्से में एक इंसान की बात की जा रही है, दूसरे में एनिमल या थिंग की बात की जा रही है, अब यहाँ पे एनिमल की बात की जा रही है डॉग की, तब भी हम डैट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे the master and his dog that we saw crossing the road were knocked down by a truck, तो यहाँ पे हमने डैट का इस्तेमाल किया, यानी एक मास्टर और जो उसका डॉग था जिन्हें मैंने देखा वो सड़क क्रॉस कर रहे थे और जिनमें ट्रक आके लगा। अब यहाँ पे ये बात कही जा रही है, लेकिन हमने एक हिस्से में इंसान की बात की है, दूसरे में एनिमल की की है, लेकिन यूज़ यहाँ पे डैट हुआ। She spoke high of the persons and the things that she saw in America. अब फर्स्ट में हम पर्सन इंसानों की बात कर रहे हैं, सेकेंड पार्ट में हम थिंग्स की बात कर रहे हैं, लेकिन जब हमने इनको जोड़ना है या आगे बात करनी है तब हमने दैट का इस्तेमाल किया। इसके बाद है that is used as a substitute. Substitute का मतलब होता है किसी एक की जगह कुछ दूसरी चीज़ इस्तेमाल कर देना, उसका मुतबादिल इस्तेमाल कर देना, for a single noun already mentioned. अब यह एग्जांपल दी हुई है, the climate of Faisalabad is hotter than that of Lahore. अब ऊपर हम क्लाइमेट की बात कर रहे हैं ना, नीचे हमने आके ये नहीं दोबारा लिखा than the climate of Lahore, climate का लफ्ज़ हमने दोबारा इस्तेमाल नहीं किया। अब हमने नीचे दैट का वर्ड लिख दिया, जिससे हमें ऑलरेडी समझ आ गया कि ऊपर ये जो दैट है ये क्लाइमेट को जाहिर कर रहा है, तो हमने इसको सब्सटीट्यूट मुतबादिल के तौर पे इस्तेमाल कर लिया। आई होप आपको इसकी अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो पसंद आई तो please like, share and subscribe.